हेलो फ्रेंड्स अपने फर बेबी को हेल्दी रखने के लिए आप क्या करते हैं यह पेडिग्री किलाते हैं या अपने हाथ से बनाय हुआ घर का अच्छा हेल्दी और प्रोटीन से भरा हुआ खाना किलाते हैं आज हम आपको प्रोटीन से बरेवे खाने की एक रेसिपी देन जा रहे हैं द्यान से देखिएगा उसके लिए आप एक पैन लीजिए उसमें कोकोनेट ओयल डाल लिए वेजिज कट कीजिए अपनी मन पसंद जो आपका बेवी खाता हो और चिकन लीजिए बॉयल्ड आप उस कड़ाई में बॉयल्ड चिकन को डाल कर थोड़ी देर के लिए सोते कीजिए थोड़ी देर इसको अच्छे से सोते हो जाने के बाद उसमें अपनी जो आपने सबजीयां काटी है वो भी मिक्स कर दीजिए सब्जीयों को भी थोड़ी देर हलका सब्खते करना है जैसे हम घर पे अपने लिए सब्जी बनाते हैं उसी हिसाब से अपने जिस पानी में आपने चिकन बॉइल किया था वह पानी भी इसमें एड़ कर दीज़े वह बहुत हल्दी होता है उसके अंदर सारे गयों होते हैं नुटिशियस पानी होता है वह उसमें डाल करके और बॉइल करने के लिए थोड़ी दर छोड़ दीज़े अब चिकन और वेज जब बॉयल हो जाएंगी अच्य से उनको बॉयल करिए सौफ्ट हो जाएंगी वह बॉयल हो जाएंगी पाँच मिन्ट का समय ले ले लेंगी उसके बाद उसे गैस को बन करके बरतन को नीचे उतार के रख दीजिये और थंडा होने के लिए छोड़ दीजिए जब सबजी नट सब ठंदा हो जाने के बाद भू ग्रैंंडिंग जाां लेजिए उसमे भी उसमें सब डालें और थोडTHE सब पानि दाल लिया तोड़ा पानियां पानियां चलुक्स रमाइबन समय करें थे यह प्रीकि नो A5 क्यम की मैं होता है रादी हिस्टॉिसं किसी को connecting बाती ताइब के साफसे सुपभी नहीं कर थो हमारे डॉगी को सुपभी आवर करती हैं तो हमने उसके लिए ये हुन्हा उत्रेवी तियार किया है उसको रोटी में मिलाए ये राइस में मिलाएजिए ओट्स में मिलाएज झाले पिने वूत बहुत स्मेल भी होती है तो आपको बहुत obey पाइब भगते आयेगा스터-चाना के लिए icons यह हमारी वैसे बहुत नकरे करती है बड़ जैसे ही इसकी इसमेल आती है तो भागी चलिया आती है खाने के लिए और यह इतना खुश हो कि इसको एंजॉय करती है हाँ यह होता है कि गर्मियों में ज्यादा नहीं दे सकते हैं इसको आप ज्यादा बनाई तो इसे स्टोर करके भी रख सकते है आप जब भी दिन में एक बर खाना दें तो वो मिक्स करके उसे दे दें